दोस्तों आप लोगों ने खुद भी देखा होगा या सोसल वीडिया के जरिए कहीं पर सुना होगा। रह्मतुल्ह ताला अले फर्माते हैं कि मैंने इमाम आउजाई रह्मतुल्ह ताला अले से पूछा हुजूर जब कोई यहूदी या नसरानी मरता है तो उसका अजाबे कबर लोगों पर जाहिर नहीं होता मगर मुसल्मानों की कबरों के हालात बाज मरतबा लोगों पर जाहिर हो जाती है इसकी क्या वजा है तो हजूरती इमाम आउजाई रह्मतुल्ह ताला अले ने फरमाया कुफार के अजाबे कबर में तो किसी मुसल्मान को सकही नहीं है उन्हें तो दाइमी अजाब का सामना करना ही पड़ता है सब मुसल्मान यकीन रखते हैं कि कुफार मरते ही अजाब में मुबतला हो जाते हैं इसलिए उनके अजाब को जाहिर नहीं किया जाता हाँ बाज मरतबा गुनागार मुसल्मानों के कबरों का हाल लोगों पर जाहिर कर दिया जाता है ताकि लोग इससे इबरत हासिल करें और अपने गुनाहों से सक्ची तोबा करें और अल्लह ताला को राजी करने के लिए नेक आमाल करें दोस्तो कभी कभी किसी के कबर का अजाब लोगों पर जाहिर कर दिया जाता है ताकि लोग इससे इबरत हासिल करें और अपने गुनाहों से दोबा करें या लाह हम सब को दुनिया से उठा तो इमान के साथ उठा और हम सब को अजाबे कबर से महफोज फर्मा आमीन दोस्तों आप लोग कमेंट में आमीन जरूर लिखें